Hey guys, welcome to my channel, guys, आज की क्लास में हम Indian Economy यानि भारती अर्थ विवस्था से related 30 most important question डिसकस करेंगे, जो बार बार exam में पूछे गया है, यानि repeated question है, तो देखते हैं कि पहला question क्या दिया हुआ है, तो पहले question पूछ रहा है कि भारती अर्थ विवस्था के बारे में अमर्त सेन के अच्छा होनी चाहिए, या विश्व अर्थ विवस्था में इनके एकी करण के साथ राष्टी बचा होने चाहिए, ये statement थे, option आपके पास एक, दो तथा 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 चार सही है, एक, तीन तथा चार सही है, या पहला दूसरा तथा तथा चोथा सही है, तो आपको बताना है कि कौन कौन से statement इसमें सही है, यहां आपका दूसरा, तीसरा और चोथा, ये तीनों statement आपके सही है, जो कि B option में दिया है, तो B option आपका correct हो जाएगा, इस question देखते हैं, इस question में कह रहा है कि British सासन के आगमन से पहले भारत की स्वतंत्र अर्थ विवस्था थी, उ आज के टाइम में mixed economy है, तो उस समय निमलिकित में से कौन सा प्रमुख व्यवसाई यानि बिजनेस नहीं था, क्रसी, हस्तिसिल्फ, निर्माड या परेटन, तो यहां जो आपका right option हो जाएगा, हो जाएगा option number D, परेटन, इस question देखते हैं, इस question में कह रहा है कि आवे सक्त आपका right option कौन सा हो जाएगा आपका, प्रोफेसर जेके महता, इस question देखते हैं, इसमें कह रहा है कि भारती अर्थ विवस्था का मेरू दंड कौन सा छेतर है, सेवा छेतर, वितिये छेतर, परेटन छेतर या क्रसी छेतर, तो यहां आपका D option सही होगा, क्रसी छेतर, भारत कैसा देश है, क्रसी प्रधान देश है, यहां भारती अर्थ विवस्था का मेरू दंड है, वो कौन सा हो जाएगा, क्रसी हो जाएगा, तो यहां D option करेक्ट है, इस question देखते हैं, इसमें कह रहा है कि निमलिखित में से कौन सा रोजगार, प्रात्मिक छेतर से जुड़ा न नहीं है, तो यहां आपका D option करेक्ट है, इस question देखते हैं, इसमें कह रहा है कि भारती अर्थ विवस्था का मेरू दंड कौन सा छेतर है, सेवा छेतर, वित्तिय छेतर, परेटन छेतर या क्रसी छेतर, तो यहां D option करेक्ट हो जाएगा, क्रसी छेतर, सेम question ही repeat हुए है, तो यहां आपका E option सही हो जाएगा, कि भारत में प्रथम आर्थिक जनगर्णा 1977 में होई थी, तो यहां E option करेक्ट है, इस question देखते हैं, इसमें कह रहा है कि भारत में हरीत करांती की जनक कौन है, आर्मिश्रा, केसी महता, MS स्वामीनाथन या P महिस्वरी, यहां आपका C option करेक या योजना आयो, वित्त मंत्राले, या केंदरी सांखिकी या संगठन, तो यहां जो आपका D option वो करेक्ट हो जाएगा, केंदरी सांखिकी संगठन, इस question देखते हैं, इस question में कह रहा है कि कलकत्ता, जो कि आज के टाइम में कुलकाता की नाम से भी जाना जाता है, में भार इस question देखते हैं, इस question देखते हैं, इस question में कह रहा है कि सकल घरेलू बचत में कौन सा प्रमुक योगदान करता है, सरकारी संगठन, निजी छेतर कमपनिया, असंगति छेतर या परिवार, तो यहां जो आपका right option हो जाएगा, वो हो जाएगा, परिवार, सकल घरेलू बच इस question की बात कर रहा है, तो यहां family आ जाएगी, इस question देखते हैं, इस question में कह रहा है कि सकन रास्टी आए, हमीशन निवल रास्टी आए से अधिक होती है, क्योंकि इसमें सम्मिलित होती है, विदेशी आए, प्रत्यत छिकर, पूजी खपत भत्ता, यह प्रत्यत छिकर, यह आज यहां का सी आप्ट्सिन हो जाएगा, पूजी खपत भत्ता, निजफ कोशन देखते हैं, निजफ करूशन ने कह रहा है कि वर्स 2014-15 की तुलना में भारत की प्रतिव्यक्ति आये, वर्स 2015-16 में कितने प्रतिसत की ब्रत्ती होई थी, 6.1%, 7.4%, 7.6% , 7.72%, तो यहां का य यह option सही हो जाएगा 7.4% की बढ़ात होई थी व्रती होई थी इस पूशन देखते हैं इसमें कह रहाएगा 1947 में भारत में प्रति व्यक्ति की वार्षिक आये कितनी थी 249 रुपए 349.60 या 449.60 या 549.60 तो यहां राइट ऑप्षिन कौन सह हो जाएगा यह ऑप्षिन करेक्ट हो जाएगे 1947 में भारत में प्रति व्यक्ति की वार्षिक आये जो थी कौन अर्थ सास्त्री नहीं थे दादा भाई नरोजी, वीके आर वी राओ, आर सी देसाई या प्रशान्थ चंद्र महाल नोबिस तो यहां राइट ऑप्षिन जो हो जाएगा प्रशान्थ चंद्र महाल नोबिस इनके अलावा इनतीनों लोगों ने जो ब्रिटिश सासन के आजीविका का प्रात्मिक स्रोर्स क्रसी है 54%, 58%, 62% या 46% तो यहां आपका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा 54% इस question देखते हैं इस question में कहा रहा है कि कौन सा भारती अर्थविवस्था का प्रात्मिक छेत्र है क्रसी, उद्योग, सहकारिता या इन में से कोई नहीं तो यहां जो आपका A option करेक्ट हो जाएगा क्रसी, क्यों? क्योंकि हमारा जो देश हो क्रसी प्रधान देश है तो हमारी अर्थविवस्था का जो main source है वो क्रसी ही है इस question देखते हैं पिर कहारा है कि भारत ने किस देश में भारत, अफरीका, क्रसी और ग्रामीड विकास संस्थान जिसे AIIARD के नाम से भी जाने जाता है कि स्थापना के लिए National Bank for Agriculture and Ruler Development Council Intency Services के साथ अपरेल 2019 में समझहोता ग्यापन पर हस्ताचर किये हैं option आपके पास जांबिया, मलावी, तंजानिया, यकीनिया तो यहां जो आपका राइट अप्शन हो जाएगा, वो हो जाएगा option नमबर भी, मलावी इसकोशन देखते हैं इसमें कहा रहा है कि भूरी क्रांदी किसको बदल देने पर क्रेंदित है चाय और कॉफी के उत्पादन में व्रधी कच्छे चम्ड के उत्पादन में व्रधी और वर्कों के उत्पादन में व्रधी या इन में से कोई नहीं तो यहां जो आपका राइट अप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा इसमें कहा रहा है कि नियुकले अप्शन के बदल देखर 2018 का लट्ष वर्स 2022 तक भारत के क्रस निरियात को USS कितने तक बढ़ाना है 40.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000 कुर्शन देखते हैं इस कुर्शन में कह रहा है कि विसेश्क्रसी छेत्र इस्थापित करने वाला पहला भारती राज कौन था आपके पास तमिल नाडू पंजाब उत्राखण या गुजरात तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका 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 करेक्ट हो इसका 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 भारती करसी अनुसंधान परिशन राजी सर्कान क्रसी लागत आयोक उसका इसका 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 recysh employ हो जाएग द्रिच्ट हो इसमें कहा रहे हैं कि निम लिखित में से कौन सी उपज नियूंतम समर्थन मूल यानि MSP के अंतरगत नहीं आता है तम बाखो कोपरा, सबजी या फल या पट्सन तो राइट आप्शन कौन सा हो जाएगा इसका यहाँ आपका भी आप्शन सही हो जाएगा कोपरा इसकोशन द कचाए को 14 as 10 रुपया पुंटन धान का नियूंतम समर्थन मूल या प्रभावी समर्थन मूल तो यहाँ आपका भी ऑप्शन सही हो जाएगा नियूंतम समर्थन मूल येन इस question देखते हैं, इस question कहा रहा है कि भूरी करांती किसको बदल देने पर केंदरित है, चाय और काफी के उतपादन में व्रद्धी, कच्चे चमड़े के उतपादन में व्रद्धी, और वर्कों के उतपादन में व्रद्धी या इन में से कोई नहीं, तो यहाँ जो आपका C option कुछने सही हो जाएगा, और वर्कों के उतपादन में व्रद्धी, इस question देखते हैं, इसमें कहा रहा है कि नहीं लिकित में से कौन सा पीत करांती से related है, मच उतपादन, अनाच उतपादन, दुखद उतपादन या तिलहन उतपादन, तो राइट option कौन सा हो जाएगा, इ याद भी कर लिजे, अगर आपको वीडियो अच्छा लगो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजे, चैनल सस्क्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजे, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थेंक यू,